हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है T20 NPL में। और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ कुछ टिप्स और ट्रिक्स जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं। और आज मैं आपको बता दूं कि आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कुल 9 वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा मदद करेंगे आपके ट्रायल्स को क्लियर करने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कर लें ताकि मैं टाइम पर क्रिकेट ट्रायल्स की अपडेट आपको देता रहूं। इसके अलावा क्रिकेट टिप्स और ट्रिक्स भी देता रहूं। तो आइए अब मैं आपको बताता हूं कि क्रिकेट ट्रायल्स के कैसे पास करें और कैसे उसमें सेलेक्ट हों। क्रिकेट प्लेयर्स, इससे पहले कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप किसी डिस्ट्रिक्ट या स्टेट एकेडमी के लिए ट्रायल्स दे रहे हैं या किसी प्राइवेट लीग या NPL के लिए ट्रायल दे रहे हो। पहली ट्रिक आपकी ये है और आपकी पहली टिप ये है कि be on time. Cricket trials को पास करने के लिए बेसिक बातें आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ, जिसमें आज की हमारी पहली ट्रिक है बी ऑन टाइम। जहां आपका क्रिकेट ट्रायल होने वाला है और ट्रायल का जो समय आपको दिया गया है आपको वहां बिल्कुल समय पर पहुंचना है। इससे आपको जो सिलेक्टर्स होंगे वो आपके समय की पाबंदी और गंभीरता दिखेगी उनको, और इससे बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है, आपका ट्रायल भी नहीं छूट सकता। और ये आप लोगों के लिए अब ये कुछ कर दिखाने का समय है और कुछ अच्छा करने के लिए कभी भी देर नहीं करनी चाहिए। आज की दूसरी टिप, क्रिकेट ट्रायल्स की ड्रेस। ट्रायल पास करने की सबसे महत्वपूर्ण बात जो सिलेक्टर्स पे प्रभाव डालती है वो है आपकी ट्रायल ड्रेस। ये बिल्कुल मामूली सी बात है पर बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ड्रेस ही सिलेक्टर्स को बताएगी कि आप एक प्रोफेशनल प्लेयर हो और उन्हें आपकी तरफ आकर्षित भी करेगी। अधिकतर ये देखा गया है कि प्लेयर्स जीन्स शर्ट में ट्रायल्स देने चले जाते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है और आपको नहीं पता होता, पर सिलेक्टर्स आपको पहले ही रिजेक्ट कर चुके होते हैं सिर्फ आपकी ड्रेस की वजह से। आज की हमारी tip 3, compulsory document, photocopy, photo ID, passport size photo वगैरह। प्लेयर्स, मैं आपको बता दूं, अगर आप कोई भी ट्रायल देने जा रहे हैं तो अपनी आईडी की फ़ोटोकॉपी जैसे आधार कार्ड, पैन कार्ड व पासपोर्ट, ये हमेशा अपने पास रखें। और कंपलसरी डॉक्यूमेंट्स में 2-4 पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो भी, क्योंकि इसकी ज़रूरत फॉर्म भरते समय पड़ती है। सिर्फ ट्रायल्स में ही नहीं, अगर कहीं बाहर भी जा रहे हैं तब भी ये सारी चीज़ें हमेशा आपको साथ लेकर चलनी चाहिए। ये हमारी तरफ से आपको और छोटी सी सलाह है। Tip 4, fitness. Fitness is also very important trials. Fitness का मतलब यह है, फिटनेस टेस्ट का मतलब है बहुत सारी एक्सरसाइज, स्ट्रेचिंग, रनिंग और भी बहुत कुछ। बहुत से ट्रायल्स में आपको फिटनेस टेस्ट भी देना होता है। ये फिटनेस टेस्ट NPL भी लेता है, तो अगर आप फिट नहीं होंगे तो ट्रायल कैसे देंगे। टिप 5, डिसिप्लिन। ट्रायल्स में अनुशासन के भी पॉइंट्स जोड़े जाते हैं। अगर कोई भी क्रिकेट प्लेयर अनुशासन में नहीं है, ग्राउंड में ढंग से व्यवहार नहीं करता, तो उसे सिलेक्टर्स रिजेक्ट कर देते हैं। Tip 6, technique.
इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप बॉलर हो, बैट्समैन हो या ऑलराउंडर हो। ट्रायल्स में बस आपको अपना किसी एक चीज़ में बेस्ट दिखाना होगा, इससे भी बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है। क्योंकि जब ट्रायल्स होते हैं तो ट्रायल्स में 200 से 300 प्लेयर्स होते हैं, तो सेलेक्टर्स प्लेयर्स की परफॉर्मेंस पर ध्यान देते हैं जिसको वो सिलेक्शन के बाद सुधार सकें। Tip 7, choose position. आपको अपनी पोजीशन, आप बॉलर हो, बैट्समैन हो या ऑलराउंडर, ठीक से तय करना होगा। सबसे बड़ी गलती जो प्लेयर्स करते हैं ऑलराउंडर तय करके, क्योंकि फिर सेलेक्टर्स प्लेयर्स की पूरी परफॉर्मेंस देखेंगे। अगर किसी में भी कुछ भी ठीक नहीं है तो आपको आउट कर दिया जाएगा। आज का हमारा टिप 8, वैसे तो क्रिकेट ट्रायल्स में ज़्यादातर प्लेयर अपनी किट लेकर ही आते हैं और कुछ प्लेयर्स ऐसा नहीं करते, ग्राउंड पर आपको आके शेयरिंग करते हैं, पर यह बिल्कुल गलत है। अगर आपका नंबर आ गया और जिस प्लेयर्स के साथ आप शेयरिंग करने वाले थे उसका भी नंबर आ गया तो आपका या उस प्लेयर का ट्रायल छूट जाएगा। Tip 9, ask questions to coach. अगर आप अपनी परफॉर्मेंस के बारे में ट्रायल लेने वाले कोच से सवाल पूछें, ये सिलेक्टर्स के माइंड में बहुत बड़ा प्रभाव डालता है, आपके सवाल उन्हें याद भी रहेंगे। और टिप 10, PPP या PPP, practice, practice और प्रैक्टिस, ये सबसे महत्वपूर्ण है। आपको पता हो कि अभ्यास करते रहने से परफॉर्मेंस में सुधार होता है और आप आगे बढ़ते रहते हैं। बाकी आप सारे प्लेयर्स को फ्यूचर के लिए गुड लक और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। और आप ये जो मेरी वीडियो है उसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें, जिससे कि किसी और प्लेयर को भी ये महत्वपूर्ण जानकारी मिल सके। धन्यवाद।